नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी पत्ते के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इस पत्ते का हर रोज सेवन करेंगे तो आपको मरते दम तक शुगर, cholesterol, मोटापा, हार्ट अटैक, किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द नहीं होगा। और दोस्तों, kidney में पथरी की समस्या का भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं तेज पत्ते की। और दोस्तों, तेज पत्ते का उपयोग मसालों के रूप में किया जाता है। यह आपके घर में जरूर मौजूद होगा। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में, उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन की सही विधि। दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज की समस्या है और आप अपने शुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए तेज पत्ता एक कारगर दवा की तरह काम करता है। ये आपके शुगर लेवल को कंट्रोल करेगा और इस बीमारी से होने वाले कॉम्प्लिकेशन से आपको बचा कर रखेगा। श्वसन तंत्र के लिए भी तेज पत्ता बहुत अधिक चमत्कारी है। दोस्तों, tej patta खाने से खांसी, फ्लू, ब्रोंकाइटिस, asthma जैसी सांस से जुड़ी बीमारियों से आपको तुरंत राहत मिलती है। तेज पत्ते के अर्क में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, इसलिए इसे सूजन कम करने में बहुत अधिक मददगार माना जाता है। दोस्तों, इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जिसके कारण यह दर्द को भी कम करने का काम करता है और asthma जैसी बीमारी का एक कारगर इलाज है। यदि सूजन की समस्या है या आप दर्द का इलाज करना चाहते हैं तब भी दोस्तों आप इसका सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसकी पत्तियों में सी ओ एक्स टू नामक एंजाइम की गतिविधि को रोकने का गुण पाया जाता है और इस एंजाइम के कारण शरीर में सूजन बढ़ जाती है और बहुत कारण होते हैं कि इस सूजन के कारण भी हमें दर्द होता है। फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के गुण भी इसके अंदर पाए जाते हैं, क्योंकि इसमें एंटी फंगल गुण भरपूर मात्रा में होते हैं और इस फंगल इन्फेक्शन के कारण बहुत तरह की बीमारियों का शिकार बनते हैं। वजन को कम करने, यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं तब आपको तेज पत्ते का सेवन करना चाहिए। तेज पत्ता उन जड़ी बूटियों में शामिल है जो भूख को कंट्रोल कर सकती हैं। इसके लिए इसका सेवन करने के बाद व्यक्ति अतिरिक्त कैलोरी लेने से बच जाता है और उसका वजन कंट्रोल में बना रहता है। kidney की समस्याओं से भी बचाव करता है tej patta. kidney और पेशाब की नली में मौजूद पथरी के इलाज में तेज पत्ते के अर्क का इस्तेमाल बहुत अधिक प्रभावी है। यह kidney की मांसपेशियों को सीधे आराम देने में बहुत अधिक कारगर है। इसमें लोरिक एसिड पाया जाता है जो kidney की समस्याओं से राहत दिला सकता है। दोस्तों, इसमें यूरिनरी गुण होते हैं, यानी कि इसको लेने के बाद आपका यूरिन ज्यादा आता है, जिससे कि आपकी पथरी यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाती है। और इसी से आपकी एक समस्या का और इलाज होता है। आपके शरीर में जो भी गंदे पदार्थ हैं वो भी आपके शरीर से बाहर निकल जाते हैं और आपका शरीर बिल्कुल साफ हो जाता है, क्योंकि ये अवांछित चीजों को आपके शरीर से बाहर निकाल देता है। दोस्तों, कोलेस्ट्रोल और दिल की बीमारियों के लिए यदि आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रोल बढ़ा हुआ है और आप उसको कंट्रोल करना चाहते हैं ताकि आपको हार्ट अटैक और heart blockage या दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़े, तो दोस्तों आपके लिए तेजपत्ता एक कारगर दवा है। आप तेज पत्ते का प्रयोग करके हमारे द्वारा बताई गई विधि से प्रयोग करके अपनी इस कोलेस्ट्रोल की समस्या का इलाज कर सकते हैं और दिल की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, तेजपत्ता हमारी त्वचा के लिए भी बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि इसके एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल बहुत सारे कॉस्मेटिक सामान बनाने जैसे क्रीम, इन साबुन बनाने में किया जाता है। यह त्वचा को गहराई से साफ करता है और दोस्तों आप इस तेज पत्ते का प्रयोग करके अपने चेहरे को खिला खिला बना सकते हैं। बालों के लिए भी गुणकारी है तेज पत्ता। दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि फंगल इन्फेक्शन के कारण हमारे बाल टूट जाते हैं और यदि इस वजह से आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपको tej patta का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसके एंटी फंगल गुण आपके इस समस्या से निजात दिला देंगे। एंटी बैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है, एंटी फंगल गुणों से भरपूर होता है, तो जो fungal infection के कारण आपके बाल टूटते थे ये उनसे आपको बचा देगा। तो दोस्तों, आपको tej patta का सेवन जरूर करना चाहिए यदि आप किसी भी प्रकार के दर्द का इलाज करना चाहते हैं, चाहे घुटनों का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, किसी भी प्रकार के हड्डियों को मजबूत बनाना चाहते हो। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि तेज पत्ते का प्रयोग आपने करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, तीन से चार तेज पत्ते लेने हैं। आप तीन ले सकते हैं, चार ले सकते हैं, पांच ले सकते हैं। आपने क्या करना है, दो गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है। अब उसमें आपने चार तेज पत्ते अच्छी तरह धोकर साफ करके इसमें डाल देने हैं। और दोस्तों, आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक ये पानी उबल उबल कर एक कप न रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह गया तो दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है। अब आपने इस तेज पत्ते के पानी का सेवन करना है। यदि आप इस तरीके से तेज पत्ते का सेवन नहीं करना चाहते तो किसी भी सब्जी में इस तेज पत्ते को डालकर उसका सेवन कर सकते हैं। यानी किसी भी तरीके से आपने तेज पत्ते का सेवन करना है यदि आप निरोगी बने रहना चाहते हैं और अपने शरीर की बीमारियों का इलाज करना चाहते हैं। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी तेज पत्ते का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।